आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, so here our question is the difference between 81% and 49% of a number is 768. किसी नंबर का 81% और 49% को जब हम माइनस कर रहे हैं तो हमारे पास कितना आ रहा है, 768 आ रहा है। What is the 48% of the number, उस नंबर का 48% क्या होगा? ये हमारे पास गिवन ऑप्शंस हैं, इनमें से हमने बताना है कौन सी ऑप्शन है जो यहाँ पे क्या है करेक्ट। अब देखो हमें गिवन क्या है, सबसे पहले हम लेट कर लेते हैं, let the number be x. अगर हम नंबर को x लेट कर रहे हैं तो हमारे पास क्या आएगा, डिफरेंस, ठीक है, डिफरेंस मतलब 81% माइनस 49% ऑफ x, क्या दिया हुआ है हमें 768, यही दिया हुआ है हमें डिफरेंस। अब 41, अ, 81 में से जब हम 49 माइनस कर रहे हैं तो हमारे पास क्या आ रहा है, 32%। तो 32% ऑफ x किसके इक्वल आ गया, 768 के इक्वल आ गया। अब 32% of x that means 32 upon 100 multiplied by x is equals to 768। यहाँ से हम सॉल्व करके x की वैल्यू निकाल लेंगे। x हमारे पास कितना आ जाएगा, 768 मल्टीप्लाइड बाय 100 अपॉन 32। 32 के साथ हम कैंसिलेशन कर रहे हैं, 24 आ गया, तो x हमारे पास कितना आ गया, 2400। x मीन्स हमारे पास क्या आ गया, नंबर। नंबर को हमने x लेट किया था ना, तो नंबर हमारे पास कितना आ गया, 2400। अब हमने क्या निकालना है, हमने उसका 48% निकालना है, ठीक है। तो हमारे पास 48% ऑफ नंबर मीन्स 2400, वो देखो हमारे पास क्या आ जाएगा, 48 अपॉन 100 मल्टीप्लाइड बाय 2400, जीरोस के साथ जीरोस कैंसिल की। नाउ 48 को 24 से जब हम मल्टीप्लाई करवा रहे हैं देन हमारे पास आंसर आ रहा है 1152। तो ये आ गया हमारा आंसर। तो जब हम ऑप्शंस चेक कर रहे हैं then this third option is correct one here. Hope it will help you. Thank you everyone.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।